आज हम बना रहे हैं बहुत ही हेल्दी ragi ke vade। Ragi के हेल्थ बेनिफिट्स तो हम सभी जानते हैं। ये बहुत ही सिंपल रेसिपी है। इस वीडियो को आप पूरा देखें। यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। ragi ke bade बनाने के लिए एक बाउल में एक कप ragi का आटा ले लेंगे। अब इसमें एक मीडियम साइज़ के प्याज को fine chop करके डाल देंगे। अब इसमें दो हरी मिर्च को fine chop करके डालेंगे। मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर लें। साथ ही 15 से 20 ताज़ी करी पत्ता को चॉप करके डाल देंगे। इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। अब हम इसमें एक छोटा चम्मच नमक डाल देंगे। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार ले लें। अब सभी सामग्री को आपस में अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और अब इसका हमें डो बनाना है। डो बनाने के लिए सबसे पहले एक चौथाई कप नॉर्मल पानी लिया है और थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालते जाएँगे और इसको ragi के आटे में मिक्स करते जाएँगे ताकि इसका एक सॉफ्ट डो बने। एक चौथाई कप पानी डाल दिया, लेकिन अभी इसका डो अच्छे से बना नहीं है। अभी मैं एक चौथाई कप पानी और ले रही हूँ। सबसे पहले हम एक बड़ा चम्मच पानी ragi के आटे में डालेंगे और ragi के आटे को अच्छे से मिक्स करेंगे और इसके बाद ज़रूरत होगी तो फिर इसमें एक बड़ा चम्मच ही पानी डालेंगे। तो अभी ये डो बना नहीं है तो मैंने एक बड़ा चम्मच पानी और डाल दिया और एक बड़ा चम्मच पानी डालकर वापस डो को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो अभी भी डो अच्छे से बन नहीं रहा है, तो अभी मैं इसमें एक बड़ा चम्मच पानी और डाल देती हूँ और उसको ragi के आटे में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। Ragi ग्लूटेन फ्री होने की वजह से इसका डो गेहूँ के आटे के डो जैसा नहीं बनेगा, बल्कि ये थोड़ा सा मक्की के आटे के जैसा बनेगा। तो अभी डो बन गया है। अब इसमें हम पानी और नहीं डालेंगे। मैंने एक कप आटे में टोटल एक चौथाई कप और तीन बड़े चम्मच पानी डाले हैं। तो अभी डो बन के तैयार है। अब मैंने एक कढ़ाई में तेल गरम होने के लिए रख दिया है, जिसमें कि हम ragi के vade को तल सकें। तेल जब तक गरम हो रहा है तब तक मैं ragi ke bade बना लेती हूँ। तो इसके लिए एक लोई लिया है। लोई आप अपनी पसंद के अनुसार छोटी बड़ी ले लें और इसको एक पॉलीथीन के ऊपर उस पर पहले थोड़ा सा पानी छिड़क दिया, फिर उस पर लोई रख के हथेली से प्रेस करते हुए एक मोटी पूड़ी बना लेंगे। जैसा आप देख रहे हैं। बड़े बनाते बनाते इधर तेल भी गर्म हो गया है, तो बड़े को पहले हथेली पे उठा लेंगे और फिर इसको गरम तेल में डाल देंगे। गैस का फ्लेम मीडियम रखा है और इधर तब तक मैंने दूसरा बड़ा बना के उसको भी ऑयल में डाल दिया। दो मिनट के बाद पहले वाले बड़े को पलट लेंगे। अभी ragi के आटे का कलर ऐसा है कि हम पहचानेंगे कैसे बड़े तले या नहीं, तो इनका कलर थोड़ा डार्क हो जाता है। और ragi के आटे में जो हमने प्याज का प्रयोग किया है, प्याज भी सीख के गोल्डन कलर के हो जाते हैं, तो इसका मतलब है कि बड़े बन के तैयार हैं।
देखिए, इस वाले बड़े का कलर भी चेंज हो गया है और इसमें प्याज भी गोल्डन कलर के हो गए हैं। इसका मतलब ये बड़ा तैयार है। अब इसको एक प्लेट में निकाल लेते हैं। अभी मैं आपको एक और बड़ा बना के दिखाती हूँ। तो पॉलीथीन पे यदि रागी का आटा चिपकता हुआ लगे तो इस पर थोड़ा सा पानी छिड़क दें और फिर उस पर रागी के बड़े बनाएं। यदि आप पॉलीथीन का प्रयोग नहीं करना चाहते हैं तो इसकी जगह पे कॉटन कपड़े का प्रयोग कर सकते हैं। बड़े को उंगलियों की सहायता से पॉलीथीन से अलग कर लेंगे और तलने के लिए तेल में डाल देंगे। बड़े को डालने के बाद दो मिनट तक नहीं छेड़ें, नहीं तो बड़े टूट सकते हैं। बड़ों को दोनों तरफ से पलट पलट कर डार्क कलर के होने तक सेक लेंगे और उसके बाद इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। एक कप रागी के आटे से मैंने आठ रागी के बड़े बनाए हैं। इन गर्मा गर्म बड़ों को आप चटनी या सॉस के साथ ऐसे भी स्नैक्स की तरह खा सकते हैं। जिन्हें रागी का टेस्ट नहीं पसंद है उन्हें भी ये बड़े बहुत पसंद आएंगे। एक बार इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। अभी मैं आपको एक रागी का बड़ा तोड़ के दिखाती हूँ कि ये अंदर से भी कितना अच्छा है। तो है ना रागी के बड़े टेस्ट भी और Health भी वाली रेसिपी।